नमस्कार दर्शकों, NIOS के स्टूडियो में आपका स्वागत है और मैं हूँ सुनील कुमार। आज हम मास Communication यानी जनसंचार विषय पर चर्चा करेंगे और इस विषय के अंतर्गत हम इंट्रोडक्शन टू Communication को समझने का प्रयास करेंगे। भारतीय परिप्रेक्ष्य में मौखिक संचार को हम लोग इतना सम्मान क्यों देते रहे, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि से अगर देखा जाए तो। सबसे बड़ी बात ये कि हमारे वेदों में, पुराणों में, शास्त्रों में सब जगह वाचन और श्रवण, श्रवण परंपरा, बोलना और सुनना, वाचन और श्रवण, इस परंपरा के अनुसार ही शिक्षा और दीक्षा का कार्य किया जाता था। गुरुकुलों के अंदर जिस तरीके से पीपीटी में आपको दिखाया गया है, चित्र में साफ दिख रहा है कि गुरु, अ, एक स्थान पर बैठे हुए हैं और वह कुछ जानकारियाँ अपने शिष्यों के बीच में साझा कर रहे हैं। इसी तरह की परंपरा के अनुसार ही भारत में ज्ञान को लेना और ज्ञान को देना दोनों कार्य ऐसे ही किए जाते थे और हम लिखित रूप को, लिखित रूप का अनुकरण तो करते थे, फॉलो तो करते थे उसको, लेकिन व्यापक रूप में हम वाचन परंपरा सुनने में और सुनकर के ज्ञान को दूसरों तक पहुंचाने में ज़्यादा विश्वास रखते थे। इसीलिए इस कला का, ओरल Communication का विकास भारत में ज़्यादा हुआ। और in India we have this very strong oral tradition. भारतीय गांवों से अगर आप जुड़े हुए हों तो आज भी रात्रि के समय दादा और दादी अपने बच्चों को, नाती को, पोतों को या छोटों को कहानियाँ सुनाया करते थे। तो जानकारियों को, सूचनाओं को एक दूसरे तक आसानी से दिया जा सकता था, लेकिन इस बात पर ये बहुत ध्यान रखता है कि आपके अंदर चीज़ों को याद रखने की कितनी क्षमता है।
इसीलिए ट्रेडिशनल परंपरा का विकास भारत में बहुत तेज़ी से हुआ हुआ नहीं बल्कि एक बड़े लंबे समय तक इसको हम लगातार फॉलो करते रहे और आज भी यह परंपरा कहानियों के रूप में, किस्सों के रूप में हम लोगों के बीच में मौजूद हैं। मैं दिल्ली की एक बात बताता हूँ। आज से कुछ समय पहले जब दिल्ली अपने विकास के, के, के विकास के दौर में थी और डेवलपमेंट चल रहा था, तो यहाँ पे कुछ लोग हुआ करते थे जिनको किस्सा गोई के नाम से जानते थे और जिनका कार्य सिर्फ ये होता था कि वो बाँचते थे, बोलते थे, संवाद से ही सूचनाओं को, कहानियों को कहने का एक कल्चर दिल्ली के अंदर बहुत अच्छी तरीके से विकसित था और गांव के अंदर तो आज भी ये दिख जाता है। चलते हैं आगे और वाचन परंपरा के ओरल Communication के हम कुछ लाभ और कुछ हानि, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस के बारे में जान लेते हैं। तो सबसे बड़ा फ़ायदा पहला है कि it is spontaneous and natural. ये सीधा है और प्राकृतिक है, इसमें कोई मिलावट नहीं, कोई बनावट नहीं, बस आपको सीधे किसी से संवाद करना है और आप जानकारियों को सीधे तौर पर एक दूसरे से साझा कर सकते हैं। ना आपको इसमें मोटी किताबों को उठा के एक जगह से दूसरे जगह, एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने की ज़रूरत है, ना आपको बहुत बड़े पेन, कॉपी, किताबें और अन्य स्टडी मटेरियल्स को इकट्ठा करने की ज़रूरत है। आपको सिर्फ चीज़ों को याद रखना है और तुरंत ज्ञान दे देना है, जिस तरीके से हमारे ऋषि मुनि ज्ञान को दिया करते थे। एक बड़ी बात है कि पुराने समय में इसका एक बड़ा लाभ है, जिसको मैं वाचन परंपरा के अंतर्गत आपको बताना चाहता हूँ और आपके बीच में साझा भी करना चाहता हूँ कि वेदों का अध्ययन करके बहुत से लोग, बहुत से ऋषि मुनि, बहुत से ज्ञानी लोग उनको कंठस्थ कर लिया करते थे और उसको ज्यों के त्यों अपने शिष्यों के साथ में, समाज के साथ में बांटते थे, ज्ञान साझा करते थे। वेदों के अनुसार रहना, बोलना, चलना और परंपरा के अनुसार उनको समझाना, शिक्षा देना, ये सब कुछ ऑरली ही किया करते थे। किताबों का उदय और विकास और इतनी तेज़ी से फैलाव तो चौदहवीं शताब्दी के बाद में हुआ, जब भारत के अंदर प्रिंटिंग प्रेस आया। इसका दूसरा बड़ा लाभ है, it is therefore easy for others to understand. जी हाँ, जितनी चीज़ें हम लोग बात करके समझ सकते हैं, संवाद के माध्यम से समझ सकते हैं, उतना हम लोग किताबों से नहीं समझ सकते, पढ़ के नहीं समझ सकते। बचपन से बच्चा समझने की जो जो क्षमता विकसित करता है, वह क्षमता इसी ओरल ट्रेडिशन के अंदर में विकसित करता है।
Choice of words generally suits the listener. इसका अगला एक मुख्य लाभ यह है, and it is supported by non verbal communication. मौखिक संचार में नॉन वर्बल अगर जुड़ जाए, नॉन वर्बल संचार अगर जुड़ जाए, अमौखिक संचार भी सहायता दे दे। जैसे कि मैं बोलते हुए अपनी हाथों को हिला रहा हूँ, चेहरे के के भावों को बदल रहा हूँ, अगर वो चीज़ें आप जोड़ लें इस संचार में तो यह संचार बहुत बेहतर और लाभकारी होता है। और बहुत सारे ऑरेटर्स या पॉलिटिशियंस इसी एक बड़े गुण के को लेकर के दुनिया में विख्यात हुए हैं। Communicator is always physically available. एक बहुत बड़ा फ़ायदा कि जो संचार करते हैं कम्युनिकेटर या वक्ता या प्रेजेंटर या स्पीकर, आप कुछ भी समझ लीजिए इसमें, ये सारे लोग इसके अंदर में आते हैं कि वो फिजिकली तौर पर आपके और मेरे बीच में मौजूद होते हैं। मैं भी आपके बीच में मौजूद हूँ, लेकिन अभी तकनीकी माध्यम के को लेकर के इसकी सहायता से मैं आपके बीच में पहुँचा हुआ हूँ। इसका अगला जो बड़ा लाभ है, closer relations between the speaker and listener. ये एक बड़ी चीज़ है और जो भारतीय समाज में बहुत गहरे से जकड़ बनाई हुई है कि रिलेशनशिप मेंटेन करना। तो जो मौखिक संवाद है वो आपके पर्सनल रिलेशंस को भी डेवलप करने का कार्य बड़े ही आसानी से करता है। इसके कुछ हानि भी हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ओरल कम्युनिकेशन में, मौखिक संचार में आपको का जो संदेश है, आपका जो ज्ञान है, आपका जो मैसेज है, वो आप जब दूसरे तक देते हैं उसमें क्या लगता है, आपको भूलने का डर लगता है कि जो ज्ञान हमने किसी और से लिया, क्या या संदेश किसी और से लिया, या फिर जो सूचना हमने कहीं से ली और जो हमें कहीं देनी है, क्या उसके बीच में गैप तो नहीं आ गया। तो ये एक छोटा सा डिसएडवांटेज हमें यहाँ समझ में आता है। Words are not permanent unlike say written communication. जी हाँ, शब्द एज it is इस्तेमाल नहीं कर पाते। ओरल कम्युनिकेशन में हम शब्दों को पूर्णतः वैसा इस्तेमाल नहीं कर पाते, वर्ड्स are not permanent, जैसा कि हमें किसी ने बोला या कोई मैसेज हमें किसी और को देना है, कुछ ना कुछ बदलाव आ जाता है। यह सिर्फ रिटन कम्युनिकेशन में ही संभव है।
What is heard is often forgotten and non-verbal communication that support oral communication may not be understood by people from other cultures. अब संवाद में मैंने आपको पहले भी बताया कि आप मान लीजिए हिंदी बोलते हैं या फिर आप हिंदी बोलते हैं और आप अन्य किसी देश की यात्रा में जाएँ जहाँ सिर्फ अंग्रेजी बोली जाती हो और समझी जाती हो, तो आप संवाद स्थापित नहीं कर पाएँगे। Non verbal communication that support oral communication may not be understood by people from other cultures. अब हम we should know revolution in oral communication. मौखिक संचार में क्रांति कब आई और क्रांति के कुछ समय को हम याद कर लेते हैं कि वो ऐसे कौन सा समय था जब हमने संचार की क्रांति की के तरफ एक कदम आगे रखा। Modern modes of communication like telephone invented by Graham Bell in 1876. Graham Bell एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने 1876 में मॉडर्न मोड ऑफ Communication यानी कि टेलीफोन की शुरुआत के लिए पूरी तरीके से अनुसंधान करके कार्य करना शुरू कर दिया था और हमारे बीच में वो चीज़ आ गई थी। Radio invented by Marconi in 1901। जी हाँ, आप अपने घरों के अंदर रेडियो सेट्स जो देखते हैं, 1901 में इसकी शुरुआत हो चुकी थी। Both telephone and radio broadly used oral messages. दोनों के दोनों रेडियो एंड टेलीफोन, अभी टेलीफोन का मतलब आप, अ, मोबाइल फ़ोन से भी कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन टेलीफोन जो है जब इस्तेमाल होता था तो बेतार के तार पे एक लंबी लाइन के माध्यम से आपके घरों तक पहुंचता था, उसको हम लोग टेलीफोन कंसीडर करते थे। लेकिन हम लोग मोबाइल फ़ोन्स को भी उसी का बदलता हुआ रूप या मॉडर्न रूप कह सकते हैं। These inventions helped in communicating instantly over long distance. संचार के अंदर जब हम बहुत दूरी तक संचार स्थापित करने में, बहुत क्षणों में, बहुत कम समय में जब हम एक दूसरे से संचार स्थापित करने में सफल हुए, तो यहाँ से संचार की क्रांति की शुरुआत भी हुई। संचार सिर्फ टेलीफोन, रेडियो और टीवी तक ही सीमित नहीं रहा। संचार ने अमौखिक रूप में, लिखित रूप में भी बहुत तेज़ी से विकास किया। तो आइए जानते हैं रिटन Communication ने किस तरीके से हम लोगों के बीच में, अ, पहुंचा, कैसे पहुंच बनाई और उसने आगे किस तरीके से विकास किया और विकास कर रहा है। Language and written developed much later in man's early history. जैसा कि मैंने आपको बताया कि मनुष्य, आ, आ, आदि मनुष्य के पास में भाषा नहीं थी, वो संकेतों के माध्यम से संवाद स्थापित करता था।
The earliest script is supported to be found in China. चीन में सबसे पहले माना जाता है कि एक लिखित स्क्रिप्ट उनके पास थी until paper was invented by the Chinese and later in Egypt. और पेपर का विकास सबसे पहले चाइना और उसके बाद में इजिप्ट मिस्र में हुआ, ऐसा माना जाता है। Written communication is limited to people who can write and read. देखिए, अब लिखित संचार में जो सबसे बड़ी परेशानी हुई शुरुआती दौर में, जबकि शिक्षा सब जगह पे समान रूप से नहीं थी, उस समय सबसे बड़ी समस्या हुई कि यह सिर्फ उन्हीं लोगों तक सीमित थी जो लोग पढ़ लिख सकते थे। जो लोग नहीं पढ़ पाते थे उनके लिए रिटन कम्युनिकेशन कुछ भी नहीं था, कोरा अक्षर। For this one should know the alphabet, scripts and grammar for the language. इसे जानने के लिए सबसे पहला और बेसिक चीज़ है आपको क ख ग का ज्ञान होना चाहिए, अल्फ़ाबेट आपको आनी चाहिए, स्क्रिप्ट की जानकारी होनी चाहिए और आपको ग्रामर, भाषा की ग्रामर, व्याकरण के बारे में समझ होनी चाहिए। एडवांटेजेस ऑफ रिटन कम्युनिकेशन, इसके अलावा कुछ कुछ लाभ या व्यापक लाभ भी रिटन कम्युनिकेशन ने दिए। वह इस प्रकार हैं कि written communication gives words and thoughts permanence. बिल्कुल जो लिखित संवाद है वह बहुत सालों तक याद रखा जा सकता है और हम इतिहास को उसमें सजो के रख सकते हैं, जो ओरल कम्युनिकेशन में संभव नहीं था। Knowledge and information become available to people who could read. इसके अलावा it led to the spread of ideas and the biggest disadvantage of written communication however is that one must be literate to use written communication, जैसा कि मैंने आपको बताया। फॉर्म्स ऑफ रिटन कम्युनिकेशन के बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। Letter, circulars, orders, reports, forms and questionnaires, manuals, newspaper, magazines, handbills, posters, books and bulletin boards etcetera are the some forms of written communication. New dimension of written communication is what? आइए थोड़ा बात करते हैं कि भारतीय संदर्भ में लिखित संचार ने किस तरीके से तेजी दिखाई और लिखित संचार किस तरीके से हम लोगों के बीच में व्यापक पकड़ बना पाया। जॉन गुटनबर्ग ने फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर में प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार किया और वो भारत में भी बाद में आ गई। Written has gives many history, all the human activities and developments are written down by people who write history और हिस्टोरियंस।
The world wide web and internet have give a new meaning and style to writing. जी हाँ, सूचना की नई क्रांति ने भी संचार के लिखित रूप को व्यापक शक्ति प्रदान की और सूचना की क्रांति में इंटरनेट का व्यापक योगदान है। और लिखित को लेकर के इंटरनेट को अगर समझा जाए तो लिखित को, मौखिक को और एक्सप्रेशंस को, तीनों को एक साथ लेके चलने वाला माध्यम हमारे सामने उभर के आया है। आइए थोड़ा सा बात करते हैं टाइप्स ऑफ Communication. Communication के प्रकार क्या-क्या हैं। दे बेसिकली आपको मैं बता दूं कि चार तरीके से हम लोग Communication के प्रकारों को पढ़ते, समझते, सीखते, समझाते हैं। Intrapersonal Communication, interpersonal Communication, group Communication और मास Communication. अंतर्व्यक्ति संचार, अंतर्व्यक्ति संचार, समूह संचार और समूह संचार। इंटरपर्सन, इंट्रापर्सनल Communication है क्या, तो क्यों इसको हम लोग समझते हैं और इसकी ज़रूरत क्या है। देखिए, कई बार आप मैं मन स्थिति में होते हैं और अपने आप से ही बात करना शुरू कर देते हैं। ऐसे में ये जो फॉर्म है यह इंट्रापर्सनल Communication की है। इसमें ज़्यादातर हम लोग थिंकिंग और सेल्फ टॉक करते हैं। इंटरपर्सनल Communication में सीधे तौर पे आप फेस टू फेस संवाद की स्थिति में होते हैं। When we come face to face with someone and communicate with the person, it is called interpersonal Communication. This communication process we all have to pass throughout the day from morning to evening. Meeting with friends and talk them, all activities come under the category of interpersonal Communication. Interpersonal Communication is divided into two parts. One is formal and another is informal. Formal Communication के कुछ एग्जाम्पल्स, कुछ उदाहरण मैं आपको बता देता हूँ, जैसे talk, taking part in meeting और conferences, sales counters, job interviews etcetera. इसके अलावा इनफॉर्मल Communication में प्राइवेट डिस्कशन विद फ्रेंड्स और फैमिली, जब हम अपने परिवार के साथ में किसी गहन विषय पर बात कर रहे होते हैं, कॉरिडोर डिस्कशंस और कन्वर्सेशन इन कैंटीन और restaurants. Important points for interpersonal Communication. It's face to face would also mean a lot of non-verbal communication and immediate reply to questions. Interpersonal Communication is essential in business, organization and services और हमारे रिलेशन को मेंटेन करने के लिए भी इंटरपर्सनल Communication बहुत ज़रूरी है।
There is no substitute of people talking and reacting. बिल्कुल, संवाद समाज में जब हम एक दूसरे से चर्चा करते हैं तो हमारे विचार हम साझा करते हैं और लोग हम दूसरों, हम एक दूसरों को, आपको, मुझको, जब हम फेस टू फेस संचार करते हैं, आपस में सब संचार करते हैं, तो उसमें समझना और समझाना ज़्यादा आसान हो जाता है compare to other forms of communication. इसके अलावा अंत में आता है ग्रुप Communication और या पब्लिक Communication. ग्रुप और group of peoples generally known to each other meet and talk to each other are common. This may be called group Communication. Community meeting, teacher discussion is in class and cycling groups, WhatsApp groups, Facebook groups, all are come under this category. One person here is speaking to a large number of people. Such communication is called public communication. अब आपने इसके अंदर में राजनीतिक रैलियों को देखा होगा जहाँ पे एक, एक वक्ता होता है और अन्य लोग श्रोता होते हैं। यह उदाहरण है पब्लिक Communication का। इसमें और अन्य उदाहरणों को अगर लिया जाए तो स्पिरिचुअल टॉक, सदगुरुओं द्वारा चर्चाएँ करना, पॉलिटिकल लीडर्स द्वारा बातें करना या स्पीच को डिलीवर करना, ये सभी कुछ विषय पब्लिक Communication में आते हैं। Meeting for particular reason, it may be a group of residents of a street और मोहल्ला और स्टूडेंट मीटिंग, a teacher और a student leader is also come under the category of group Communication. Group Communication में हम लोग व्हाट्सएप ग्रुप को भी ले सकते हैं। ग्रुप Communication में हम मोहल्ले के समूहों को ले सकते हैं या अपने मित्रों को ले सकते हैं, जिन आ, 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 समूह संचार में हम लोग ऐसे समूहों का निर्माण करते हैं जिनकी आदतें, जिनके विचार, जिनकी ज़रूरतें, जिनकी आवश्यकताएँ एक जैसी होती हैं। हम लोग अपनी इच्छाओं से समूह संचार यानी ग्रुप Communication करते हैं और समूहों का निर्माण करते हैं। इसके विपरीत पब्लिक Communication में हमारी इच्छा नहीं होती, कोई अन्य व्यक्ति ही आके पब्लिक, पब्लिक Communication का निर्माण करता है और हम किसी दूसरे के द्वारा ही ड्राइव किए जाते हैं, संचालित किए जाते हैं और संचार का हिस्सा बनते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि मेरे प्रिय छात्रों, स्टूडेंट्स, श्रोताओं, लिसनर्स, सभी को आज का कार्यक्रम अच्छा लगा होगा और संचार के जिस विषय पे मैंने बात करी मैं पूर्ण रूप से उसको रखने में सफल रहा हूँगा और आशा करता हूँ कि आपको भी संचार से संबंधित उनका पूरा का पूरा एक व्यवस्था समझ में आई होगी कि संचार हमारे जीवन में किस तरह से लाभकारी है। तो संचार को लेके अन्य टॉपिक, संचार को लेके संचार के अन्य विषय लेकर के मैं फिर आऊँगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।